देखिए बच्चों, एग्जाम्पल पढ़ाते हैं हम आपको थ्री। एग्जाम्पल थ्री में दिया हुआ है अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा 96 और 404 का एचसीएफ ज्ञात कीजिए और फिर इनका एलसीएम ज्ञात कीजिए। अभाज्य गुणनखंड विधि <clears throat> क्या है? वही अंक गणित की आधारभूत प्रमेय है। फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक्स को ही क्या कहा जाता है? अभाज्य गुणनखंड विधि कहा जाता है, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। यानी कि प्रत्येक भाज्य संख्या को अद्वितीय रूप से एक अभाज्य संख्या के रूप गुणनखंड के रूप में गुणनखंडित किया जा सकता है। उस विधि के द्वारा हम 96 और 404 का एचसीएफ याद करेंगे और फिर इनका एलसीएम याद करेंगे। अब ऐसा क्यों दिया हुआ है कि पहले एचसीएफ याद कीजिए और उसके बाद एलसीएम याद कीजिए? क्योंकि हमने पढ़ा है कि दो धनात्मक पूर्णांकों का एचसीएफ और एलसीएम, इन दोनों का गुणनफल उन दोनों संख्याओं के गुणनफल के बराबर होता है। तो पहले हम एचसीएफ निकाल लेंगे, इसके बाद हमें तीन चीजें हो जाएंगी, एक, दो और तीन, और इसके बाद हम उनको बराबर करके निकाल लेंगे। तो सबसे पहले निकालते हैं हम क्या, एचसीएफ। एचसीएफ किस विधि से? अभाज्य गुणनखंड विधि से। तो देखिए 96, अब 96 के हम यहाँ प्राइम फैक्टर कर लेते हैं। 96 ऐसे करते हैं, ऐसे सीख लीजिए एकदम बेस से। तो सबसे पहले हम इसमें दो का भाग देंगे। विभाज्यता के नियम आपने पढ़ पढ़ लिए हैं सारे पिछली कक्षाओं में। दो का भाग देंगे 48 बार जाएगा। इसके बाद इसमें दो का भाग देंगे 24 बार जाएगा। फिर इसमें दो का भाग जा रहा है 12 बार जाएगा। फिर अगेन इसमें दो का भाग देंगे छह बार जाएगा। अगेन इसमें दो का भाग देंगे तीन बार जाएगा। और अब इसमें तीन का भाग जाएगा एक बार। तो देखिए ये इसके प्राइम फैक्टर हमें प्राप्त हुए हैं। अब इन प्राइम फैक्टर को हम यहाँ पे लिख देंगे कि 96 के प्राइम फैक्टर हमें प्राप्त हुए हैं दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो इंटू दो, तीन और दो पाँच, एक दो तीन चार पाँच इंटू तीन, यानी कि दो की पावर पाँच इंटू तीन की पावर एक। ये प्राइम फैक्टर हमें प्राप्त हुए हैं किसके? 96 के। इसके बाद हम प्राइम फैक्टर देखते हैं 404 के। 404 के हम प्राइम फैक्टर यहाँ कर लेते हैं, यहाँ पे देखिए 404, इसके प्राइम फैक्टर करते हैं, दो का भाग देते हैं 202 बार जाएगा, फिर दो का भाग देते हैं 101 बार जाएगा। अब 101 में सिर्फ 101 का भाग ही जा सकता है एक बार। तो देखिए ये हो गए इसके दो इंटू दो इंटू एक सौ एक। यहाँ से हम इसको ऐसे मिला देते हैं।
ये देखिए, अब हम लिखेंगे कितना? चार सौ चार बराबर लिख देंगे दो इंटू दो इंटू एक सौ एक बराबर। ये कितनी बार है? दो बार है तो इसको लिखेंगे दो की पावर दो इंटू एक सौ एक की पावर एक। ये इसके क्या हो गए? प्राइम फैक्टर हो गए। हमने पढ़ा है कि जब हम अभाज्य संख्याओं को समान रूप में लिखते थे, लिखते हैं तो हम उन्हें घातों के रूप में लिख देते हैं, ये भी हमने पढ़ा है। अब देखिए दो ये प्राकृतिक संख्याएँ थी, इनके अभाज्य गुणनखंड हमने कर लिए हैं, अभाज्य फैक्टर हमने कर लिए हैं। अब हम निकालते हैं एच सी एफ। तो एच सी एफ क्या होता है? तो हमने पढ़ा है कि विभिन्न संख्याओं में या दी हुई दो संख्याओं के अभाज्य गुणनखंडों में उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात का गुणनफल क्या कहलाता है? एच सी एफ। तो देखिए सबसे बड़ी घात कौन सी है और वो भी कैसी? उभयनिष्ठ। इसमें दो उभयनिष्ठ है, इसमें भी दो उभयनिष्ठ है, लेकिन इसमें दो की पावर दो है तो इसमें से भी दो की पावर दो ले लेंगे, क्योंकि हमें लेनी है उभयनिष्ठ गुणनखंड में सबसे बड़ी घात का गुणनफल। अब कह दोगे कि तुम दो की पावर पांच है वो है सबसे बड़ी घात, तो नहीं, उभयनिष्ठ होनी चाहिए, यानी कि कॉमन होनी चाहिए दोनों में, इसमें और इसमें, दोनों में जो कॉमन होगी वही एच सी एफ होगा। दोनों में जो कॉमन होगी, क्या कॉमन होगी? अभाज्य गुणनखंड, उभयनिष्ठ अभाज्य गुणनखंड की सबसे बड़ी घात होगी, उसका गुणनफल ही एच सी एफ होगा। तो देखिए ये सबसे बड़ी घात है दो की पावर पांच, लेकिन ये तो इसमें ही है, इसमें थोड़ी है, दोनों में होनी चाहिए। तो दो की पावर दो इसमें भी है और दो की पावर दो इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो ये हो जाएगा एच सी एफ। तो हमारा एच सी एफ होगा सबसे बड़ी घात का गुणनफल बराबर दो इंटू दो बराबर चार। अब हमें चार प्राप्त हुआ है क्या? एच सी एफ। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा छियानवे और चार सौ चार का एच सी एफ ज्ञात कीजिए और फिर इनका एल सी एम ज्ञात कीजिए। एच सी एफ हमारा चार निकल के आया है, एच सी एफ हमारा चार हो गया। अब हम करेंगे कौन सी विधि से? दूसरी विधि से। उस विधि से कि दो धनात्मक पूर्णांक, दो धनात्मक पूर्णांक होते हैं तो उन दोनों धनात्मक पूर्णांकों का गुणनफल उनके एच सी एफ और एल सी एम के गुणनफल के बराबर होता है। देखिए यहाँ पर हम उसे लिख देंगे कि यदि दो धनात्मक पूर्णांक हैं, जैसे ये दोनों धनात्मक पूर्णांक हैं, तो दोनों धनात्मक पूर्णांकों को आपस में हम गुणा करेंगे और इसका गुणनफल किसके बराबर होगा? H C F into L C M. तो देखिए यहाँ हम एच सी एफ की जगह क्या लिख देंगे? चार।
एच सी एफ की जगह हम यहाँ क्या लिख देंगे, चार लिख देंगे, क्योंकि एच सी एफ का मान निकल के आया कितना, चार निकल के आया है, तो यहाँ चार लिख दिया। अब एल सी एम, अब इधर हो जाएगा ninety six into four zero four upon इधर आ जाएगा ये, जब कोई संख्या इधर मल्टीप्लाई में हो तो वो इधर भाग में आ जाती है, तो यहाँ चार का भाग लग जाएगा और उधर रह जाएगा एलसीएम। अब देखिए चार का भाग देंगे इसमें, सिंपल, यदि तुम्हें चार से नहीं कट रहा दो से काट लिए, दो दूनी चार, और ये कटेगा दो सौ दो बार। अब या इसको काट लो या इसको काट लो, तो दो से काटेंगे एक सौ एक बार। तो इधर आगे कर देते हैं हम इसको, आगे करेंगे कि ninety six into one zero one, तो एल सी एम बराबर हो जाएगा ninety six into one zero one. अब इसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, जब हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आएगा, ये आ जाएगा, ये आ जाएगा नाइन सिक्स और नाइन सिक्स, ये हमारा हो जाएगा क्या, एलसीएम। एलसीएम हो गया नाइन सिक्स नाइन सिक्स। तो इस तरह से हमने इसके एचसीएफ और एलसीएम दोनों याद किए हैं अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा। अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा हमने इसके एचसीएफ और एलसीएम दोनों याद कर लिए हैं। एचसीएफ चार है और एलसीएम है नाइन सिक्स नाइन सिक्स। और हम ये ऐसे भी कर सकते हैं, जैसे यहाँ से हमने देखा है कि सबसे बड़ी घात होती है वो ये, और ये कॉमन है दोनों में, तो इसका जो गुणनफल होगा चार, वही क्या होगा, एचसीएफ होगा, जैसा आपने पिछली कक्षाओं में पढ़ा है। और यहाँ से हम एलसीएम भी याद कर सकते हैं, जैसे ये दोनों में कॉमन है तो इसकी जगह क्या लेंगे, दो ही लेंगे, इसकी जगह दो लेंगे, बाकी इन सबको गुणा कर देंगे। तो इस तरह से भी हम इसको कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट हुआ अब एलसीएम और एचसीएफ, ये क्वेश्चन कंप्लीट। एग्जांपल थ्री, इसके बाद एग्जांपल फोर पढ़ेंगे हम पार्ट एट में। ये है आपका पार्ट सेवन, वास्तविक संख्याएँ। देख लीजिए, कोई दिक्कत हो आपको तो नीचे कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि और वीडियो आपको ऐसे मिलते रहें पूरी बुक के A to Z. Thanks for watching the video.